हे नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। मेरा नाम है Chandrika Prasad. इस वीडियो में हम पढ़ेंगे दोस्तों भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार एवं वाणिज्यिक समागम। भारतीय संविधान के भाग 13 में अनुच्छेद 301 से 307 तक में इसके बारे में प्रावधान किया गया है दोस्तों। तो चलिए इसको जानते हैं। भाग 13 देखिए, भारतीय संविधान के भाग 13 में अनुच्छेद 301 से 307 तक संपूर्ण भारतीय राज्य क्षेत्र में Vyapar Vanijya aur samagam यानी कि एकत्र होने की स्वतंत्रता को सुनिश्चित करने के लिए प्रावधान किया गया है दोस्तों। इस प्रावधान का मुख्य उद्देश्य राज्यों के बीच सीमा अवरोधों को समाप्त करना तथा भारतीय संघ को एक आर्थिक इकाई के रूप में सृजित करना है, जिससे समस्त भारत में व्यापार और वाणिज्य का विकास अबाध रूप से हो सके। दोस्तों, अनुच्छेद 301 Vyapar Vanijya aur samagam की स्वतंत्रता, इसमें लिखा है दोस्तों, इसके अनुसार भारत राज्य क्षेत्र में सर्वत्र Vyapar Vanijya aur samagam अबाध होगा, अर्थात प्रत्येक व्यक्ति को अपने राज्य की सीमाओं के भीतर और राज्य और एक राज्य से दूसरे राज्य में समागम करने, व्यापार अथवा वाणिज्य करने तथा वस्तुओं को लाने ले जाने की स्वतंत्रता है। अनुच्छेद 302 के अनुसार संसद विधि द्वारा एक राज्य से दूसरे राज्य के मध्य या भारतीय राज्य क्षेत्र के किसी भाग के भीतर Vyapar Vanijya samagam की स्वतंत्रता को लोकहित को ध्यान में रखते हुए प्रतिबंधित कर सकती है। अनुच्छेद 303 के अनुसार अनुच्छेद 303 दो राज्यों में विभेद होने वाली विधियों के निर्माण पर रोक लगाता है। इसके अनुसार संसद या राज्य विधानमंडल Vyapar Vanijya या samagam की स्वतंत्रता के संबंध में कोई ऐसी विधि बना सकता है, नंबर एक, जो एक राज्य को दूसरे राज्य पर प्राथमिकता देने वाली हो। नंबर दो, एक राज्य और दूसरे राज्य के बीच विभेद करने वाली हो उस पर। किंतु इसका एक अपवाद है, अर्थात संसद दो राज्यों में विभेदकारी विधि बना सकता है यदि उसे यह प्रतीत हो कि किसी राज्य में माल की कमी से उत्पन्न संकट से निपटने के लिए ऐसे ऐसा विधि का बनाना आवश्यक है उस कंडीशन में।
अनुच्छेद 304 द्वारा Vyapar Vanijya aur samagam की स्वतंत्रता पर दो और निर्बंध लगाए गए हैं। इसके अनुसार राज्य को विधानमंडल विधि द्वारा, इसके अनुसार राज्य को विधानमंडल विधि द्वारा नंबर एक, किसी अन्य राज्य या केंद्र शासित प्रदेश से आए हुए माल पर ऐसा कर लगा सकता है जो उस राज्य द्वारा स्वयं उत्पादित वैसे ही माल पर लगाता है। नंबर दो, उस राज्य के, उस राज्य के साथ या उसके भीतर Vyapar Vanijya aur samagam की स्वतंत्रता पर ऐसे युक्तियुक्त निर्बंध अधिरोपित कर सकता है जो लोकहित में आवश्यक हों। अनुच्छेद 305 विद्यमान विधियों और राज्य के एकाधिकार का उपबंध करने वाली विधियों की व्यावृत्ति, अर्थात वह विद्यमान विधियों की रक्षा करता है। वह सभी विद्यमान विधियों और राज्य के एकाधिकार का उपबंध करने वाली विधियों को संरक्षण प्रदान करता है और उन्हें उस आधार पर आक्रमण से बचाता है कि वे अनुच्छेद 301 का उल्लंघन करती हैं। अनुच्छेद 307 में यह प्रावधान किया कि Vyapar Vanijya aur समाग और अनुच्छेद 307 में यह प्रावधान किया गया है कि Vyapar Vanijya और आवागमन की उपयुक्त स्वतंत्रता को प्रभावी करने के लिए संसद अंतर्राज्यिक वाणिज्यिक प्राधिकारी की नियुक्ति कर सकती है तथा ऐसे तथा उसे ऐसी शक्तियाँ और कर्तव्य सौंप सकती है जो वह आवश्यक समझे। तो इस तरह यह वीडियो यहाँ समाप्त होती है दोस्तों। अब मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।